दो बड़ी राजनीतिक घटनाक्रम हो रही है, टीवी-अखबार आपको नहीं बताएगा। चौदह अप्रैल बाबा साहब की जयंती है। बाबा साहब के जन्मदिन महू में चंद्रशेखर आजाद, अखिलेश यादव, जयंत चौधरी मिलने वाले हैं। सोचिए ये तिकड़ी क्या कमाल करेगी। यूपी में अस्सी सीटें हैं। NITishkumar की लगातार अखिलेश यादव से मुलाकात हुई है। वहीं दूसरी तरफ आज दिल्ली में खड़गे, RAHUL GANDHI, NITishkumar और TEJSWIYADAV की बैठक हुई। आप सोचिए अस्सी और चालीस, ये आंकड़ा जाता है एक सौ बीस का, इसमें झारखंड जोड़ दीजिए बारह, ये आंकड़ा जाता है एक सौ बत्तीस का। उसके बाद TEJSWIYADAV हों या चंद्रशेखर हों या अखिलेश यादव हों, कांग्रेस के साथ आते हैं और मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में अगर ये सब एक साथ मिलते हैं तो कोई चमत्कार ही है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI को बचा ले। अब सोचिए इस बार काम कैसे हो रहा है। टीवी-अखबार को जिम्मेदारी दे दी गई है। सोचिए आज एक वीडियो, एक पत्रकार है, सोशल मीडिया पर आप लोग उनका बहुत ट्वीट वीट पढ़ते रहते हैं, हम भी पढ़ते हैं, राजपूत समाज से आते हैं उत्कर्ष सिंह। एक वीडियो है जिसमें दिख रहा है कि NITishkumar राहुल को कह रहे हैं कि आप बीच में बैठ जाइए। आज के डेट में कांग्रेस के पास सबसे ज्यादा अपोजिशन में सांसद है। वही कांग्रेस, RAHUL GANDHI उस फोटो में कह रहे हैं खड़गे साहब को कि आप बीच में बैठिए क्योंकि आप कांग्रेस अध्यक्ष हैं। उत्कर्ष उसको लेकर कहते हैं कि देखिए कुर्सी, किस्सा कुर्सी का। वहीं मालवीय ने एक ट्वीट किया है कि नीतीश जी अभिवादन कर रहे हैं RAHUL GANDHI का। इसका मतलब है कि NITishkumar पर लगभग बात बन चुकी है। खड़गे साहब ने पहले ही इशारा कर दिया था, कांग्रेस के कुछ सवर्ण नेता इस पर ट्वीट कर रहे थे, खड़गे साहब ने पहले ही इशारा कर दिया था कि हम सब मिलजुल के लड़ेंगे। वैसे RAHUL GANDHI को सजा भी हुई है, उन्हीं के समय का लाया गया कानून है, छह साल वो चुनाव भी नहीं लड़ सकते हैं। लेकिन ऐसे में NITishkumar एक बैकवर्ड कम्युनिटी से आते हैं, पिछड़े समाज से आते हैं, चौथी बार वो सीएम हैं बिहार के। तो ये दोनों राजनीतिक घटनाक्रम जो है उससे साफ है कि बीजेपी के लिए किलेबंदी जो है वो जबरदस्त की जा रही है। अब मात्र एक साल बचा है, टीवी-अखबार की पोल खुल चुकी है, लोग भरोसा नहीं कर रहे हैं। सवाल यही था कि क्या विपक्ष एकजुट होगा। मैं आपको कॉम्बिनेशन बताता हूं वोट परसेंटेज के हिसाब से। सवर्ण समाज के लोग मजबूती से बीजेपी के साथ बने हुए हैं, तो मान लीजिए पंद्रह परसेंट।
इस देश के मुसलमान किसी कीमत पर बीजेपी के साथ नहीं जाना चाहता है। ओवैसी एक फैक्टर है। बीजेपी कई रणनीति पर काम करती है। उसकी कोशिश होती है कि जो तबका हमें वोट नहीं देता है उसको अपोजिशन में ऐड नहीं होने दिया जाए। अगर ओवैसी अकेले चुनाव लड़ते हैं तो वो सीट जीतेंगे नहीं, लेकिन अपोजिशन का सीट खराब करेंगे क्योंकि उनको मुस्लिम वोट करेगा। वहीं दलित लीडरशिप वाली पार्टियां अगर अकेले चुनाव लड़ती है तो भी यही स्थिति बनेगी, क्योंकि न अकेले मुसलमान और न अकेले शेड्यूल कास्ट सरकार बना सकता है। लेकिन ओबीसी, एससी, एसटी और माइनॉरिटी अगर मिलता है तो एक बड़ी संख्या होती है और उसी की कोशिश है अखिलेश यादव, जयंत चौधरी किसान नेता, अखिलेश यादव पिछड़े समाज से आते हैं, और चंद्रशेखर आजाद की जो पॉपुलैरिटी है राजस्थान में, उनकी रैली देखिए। देखिए, हमारे कुछ कहने से अच्छा बुरा नहीं हो जाएगा, मैं बात पॉपुलैरिटी की कर रहा हूं। चंद्रशेखर आजाद की आप पॉपुलैरिटी देखिए राजस्थान में, चंद्रशेखर आजाद की पॉपुलैरिटी देखिए आप मध्य प्रदेश में। नो डाउट आज के डेट में दलित समाज के सबसे भीड़ जुटाऊ नेता हैं। लेकिन अभी भी मैं कह रहा हूं बीएसपी के पास अपना कोर वोटर है। अगर यूपी की बात करें तो, मध्य प्रदेश की बात करें तो, राजस्थान की बात करें तो सात सीटें बीएसपी को जीत के आई थी। ओम प्रकाश राजभर ने कहा भी है कि MAYAWAti जी को एक्सेप्ट किया जाए, ये सच है। अगर बीएसपी सुप्रीमो MAYAWAti इस गठबंधन में आ जाती हैं, देर सवेर ही सही, तो ये सबसे चमत्कारी होगा और फिर तो सोने पे सुहागा वाली बात होगी। फिर अपोजिशन की यूनिटी की बात आप टाल नहीं सकते हैं। कुछ चीजें हैं जिस पर बहस हो रही है। पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बनते हैं मोरारजी देसाई, उसके बाद चौधरी चरण सिंह आते हैं, समर्थन कांग्रेस वापस ले लेती है। उसके बाद फिर से एक बार जनता दल की सरकार बनती है, बीपी सिंह प्रधानमंत्री बनते हैं, तब बीजेपी समर्थन वापस ले लेती है। तो सोचिए, इस देश में दलित पिछड़े आदिवासियों को मौका कम मिला है। बीजेपी कांग्रेस, कांग्रेस बीजेपी लगातार होती रही है। इस बार लग रहा है कि चूंकि MODI जी खुद को ओबीसी क्लेम कर रहे हैं, चूंकि वो एक धर्म की राजनीति भी कर रहे हैं, मुसलमान उनसे खफा है, ऐसे में वो एससी एसटी ओबीसी को खफा नहीं कर सकते हैं। लेकिन नरेंद्र MODI के लिए सबसे बड़ी मुश्किल बात यह है कि पिछले 10 सालों में जिस तरह से रिजर्वेशन को ठेंगा दिखाया गया है, बीजेपी शासित राज्यों में जिस तरह से एससी एसटी ओबीसी को नौकरियां नहीं मिली है, जिस तरह से कॉलेज यूनिवर्सिटी में एससी एसटी ओबीसी के साथ अनदेखी हो रही है, कई लेवल पे नरेंद्र MODI सरकार ने डाइवर्सिटी की कोशिश की है। जैसे मंत्रिमंडल में वो क्लेम करते हैं 27 ओबीसी मिनिस्टर्स, उन्होंने सैनिक सैनिक स्कूल में रिजर्वेशन दिया है, केंद्रीय विद्यालय में रिजर्वेशन दिया है। लेकिन सवाल है कि जिस तेजी से कांग्रेस से दुगनी रफ्तार से वो निजीकरण कर रहे हैं और जिस तरह से उनके जो सवर्ण ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो आरक्षण विरोधी लोग थे, वो जिस तरह से एससी एसटी ओबीसी के हक अधिकार खा रहे हैं, चाहे वो कॉलेज यूनिवर्सिटी हो चाहे नौकरी हो, और उसमें सोने पर सुहागा ये है, एक तो एक तो मतलब करेला उस पर से नीम चढ़ा कि ऐसे दौर में अब ये खबरें छुप नहीं रही है, सोशल मीडिया पर सारी खबरें एक साथ आ रही है। तो तेजी से एससी एसटी ओबीसी का मोह भंग हो रहा है बीजेपी से, क्योंकि धर्म के नाम पर उन्होंने वोट दिया था, विकास के नाम पर वोट दिया था, लेकिन एससी एसटी ओबीसी का बड़ा तबका स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाने लगा है, उसके पास सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी है और उसके हक अधिकार की खबरें, अधिकार खत्म हो रहा है। एससीयू का मामला देख लीजिए, एससी एसटी ओबीसी को नंबर नहीं हुआ, यूपीएससी में इसी तरह से हुआ है। उसके बाद आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में जुडिशियरी के एग्जाम हो या नौकरियों का मामला हो, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का मामला हो, तो बीजेपी लगातार 10 साल से है और दो तरह से एंटी इनकम्बेंसी झेल रही है। एक तो केंद्र में भी 10 साल से और मैक्सिमम राज्यों में उसकी सरकार है और वहां एससी एसटी ओबीसी को उचित हक नहीं मिल रहा है। तो ये तमाम चीजें उसके खिलाफ जा रही है। NITISH KUMAR खुद ही ओबीसी कम्युनिटी से आते हैं, TEJSWIYADAV आते हैं, खड़गे साहब दलित कम्युनिटी से आते हैं, चंद्रशेखर दलित कम्युनिटी से आते हैं, अखिलेश तो Hemant Soren schedule caste community schedule tribe से आते हैं। उसके बाद जिस तरह से इनकम टैक्स ईडी को लेकर एक धारणा बन गई है कि ये सरकार इस्तेमाल कर रही है अपोजिशन के खिलाफ, तो तमाम अपोजिशन इस नाते से भी एकजुट हो रहे हैं। अमूमन पहले होता था कि मैं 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 होता था अपोजिशन में, अब हो रहा है आप आप आप। तो कोशिश हो रही है कि सब लोग मिलजुल कर पहले तो चुनाव हराया जाए। प्रधानमंत्री के मुद्दे पर मुझे लगता है कि ये लोग कोई नाम डिक्लेयर नहीं करेंगे। अरविंद केजरीवाल के लिए भी मौका छोड़ेंगे, MAYAWAti जी के लिए भी मौका छोड़ेंगे, ममता बनर्जी के लिए भी मौका छोड़ेंगे, NITISH KUMAR के लिए भी मौका छोड़ेंगे और यहां तक कि खड़गे के लिए भी मौका छोड़ेंगे। RAHUL GANDHI की ना का नाम तो आगे नहीं आएगा, ये तो तय है। कांग्रेस के बगैर तमाम लोग प्रधानमंत्री कैंडिडेट के नाम पर एक सहमति तो बनेगी बनेगी, लेकिन पहले इन लोगों की कोशिश होगी कि हम चुनाव लड़ें और उसकी शुरुआत आपको कर्नाटक से दिख सकती है। तो बीजेपी इस बार फंस रही। मैं फिर कह रहा हूं, 10 साल तो मनमोहन सिंह भी प्रधानमंत्री रह के गए हैं, लेकिन 14 तारीख को जो महू में हो रहा है मध्य प्रदेश में, चंद्रशेखर आजाद, अखिलेश यादव और जयंत चौधरी, आज जो दिल्ली में हुआ 12 अप्रैल को, TEJSWIYADAV, NITISH KUMAR और खड़गे साहब, RAHUL GANDHI, ये सारी जो बैठकें हो रही, इससे साफ हो गया है कि 2024 का चुनाव बीजेपी के लिए मुश्किल होगा और तमाम अपोजिशन के नेता जो हैं वो एक मंच पर दिख रहे हैं। कोशिश क्या है, जो मैंने पहले ही बताया था, इन लोगों की कोशिश है कि किसी भी राज्य में चुनाव ट्रायंगुलर न होने दिया जाए, बीजेपी से आमने सामने का मुकाबला हो। जैसे उड़ीसा को नवीन पटनायक के जिम्मे छोड़ दिया जाए, वहां उनका समर्थन किया जाए, आंध्र प्रदेश को वाईएसआर के हिस्से छोड़ दिया जाए, तेलंगाना में केसीआर को छोड़ दिया जाए, और दिल्ली में अरविंद केजरीवाल को छोड़ दिया जाए, पंजाब में अरविंद केजरीवाल को छोड़ दिया जाए, बिहार में जेडीयू कांग्रेस गठबंधन में आरजेडी वो लड़े, यूपी में समाजवादी पार्टी चंद्रशेखर जयंत चौधरी गठबंधन को छोड़ दिया जाए, कांग्रेस सब जगह पार्टिसिपेंट की भूमिका में हो, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में कांग्रेस बड़ी प्लेयर है तो उनको छोड़ दिया जाए। तो कोशिश यही है कि ट्रायंगुलर कहीं मुकाबला ना हो, डबल मुकाबला, आमने सामने का मुकाबला हो और उसके बाद मिल बैठ के बाद में पीएम की कुर्सी तय कर लेंगे। मान्यवर कांशीराम साहब की माने तो जो कमजोर सरकार होती है वो एससी एसटी ओबीसी के पक्ष में होती है। मैं फिर कह रहा हूं, प्रधानमंत्री ना के नाम की घोषणा नहीं होगी, लेकिन कुछ बड़े लोग हैं जो उसके दावेदार होंगे, जिसमें MAYAWAti जी भी हो सकती हैं लास्ट में गेम चेंजर, उसके बाद NITishkumar होंगे जो बड़े गेम चेंजर, दूसरी बड़े नाम है जो NITishkumar पर सहमति, RAHUL GANDHI तो नहीं होंगे लगभग ये तय है, अरविंद केजरीवाल के लिए भी साइड नहीं किया जाएगा, ममता बनर्जी का भी नाम रहेगा, नवीन पटनायक भी छुपे रुस्तम साबित हो सकते हैं क्योंकि उनके पास भी लंबा अनुभव है। तो कोशिश होगी एक ऐसे मैसेज देने की कि देश को एक मैच्योर, पढ़ा लिखा और बेदाग छवि का प्रधानमंत्री हो, अगर कैंडिडेट घोषणा भी करना पड़े तो। लेकिन फिलहाल विपक्षियों की सूत्रों की माने तो विपक्ष, विपक्षी नेता चाहते हैं कि किसी भी कीमत पर मुकाबला देश के किसी भी राज्य में लोकसभा चुनाव ट्रायंगुलर ना हो, मुकाबला बीजेपी वर्सेज ऑल हो। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया इन दोनों बैठकों को, दोनों मीटिंग को, दोनों कार्यक्रमों को आप कैसे देखते हैं? क्या सचमुच अपोजिशन अब एकजुट हो रहा है? लग तो यही रहा है। और अब बीजेपी क्या करेगी? मैं फिर कह रहा हूं, MODI के पास, प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI के पास सारे विकल्प खुले हैं। एससी एसटी हिंदू कार्ड वो खेल रहे हैं, दूसरी बार होगा, तीसरी बार शायद ये उतना असरकार नहीं हो, असरकारक नहीं होगा, उतना दमदार नहीं होगा, क्योंकि अब बेरोजगारी बढ़ गई है, लोग नौकरी ढूंढ रहे हैं। एससी एसटी ओबीसी के लोग लगातार नरेंद्र MODI के सरकार से नाराज हैं, उन राज्य सरकारों से भी नाराज है जहां जाति की वजह से नौकरियों में लगातार अनदेखी हो रही है एससी एसटी ओबीसी की। तो सवर्ण समाज भले ही बीजेपी के साथ मुस्तैदी से बना हुआ हो, लेकिन वो सरकार बनाने के लिए काफी नहीं है। मुसलमान पहले नाराज हैं, दलित पहले नाराज हैं, पिछड़ा वोट अगर उनसे छिटक गया, जिस तरह से पिछड़े नेताओं की गोलबंदी हो रही है, तो 2024 बीजेपी के लिए मुश्किल होगी। क्या नरेंद्र MODI इन सबको साथ पाएंगे? उनके पास टीवी-अखबार है, लेकिन सवाल यह है कि टीवी-अखबार ने भी अपनी विश्वसनीयता खो दी है। आप लोगों को क्या लगता है 2024 में क्या होगा? इन बैठकों का कोई असर होगा? क्या सचमुच नरेंद्र MODI ने विपक्ष को एकजुट कर दिया है? किस करवट बैठेगी 2024 के ऊंट? आप लोग अपनी प्रतिक्रिया भी दे सकते हैं। सोशल मीडिया आपको मौका देता है कि आप कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय जरूर बताएं। अगला वीडियो में हम आपकी राय को जरूर शामिल करेंगे। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।